हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं और वो है Surcharge Angle. Conveyor belt में बनने वाले Surcharge Angle के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। What is surcharge angle, क्या होता है Surcharge Angle? तो Conveyor belt से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं, आप जाकर चैनल के प्लेलिस्ट पर Conveyor belt पर देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Surcharge Angle के बारे में और थोड़ा सा ट्रफ एंगल के बारे में भी जान लेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं, देखिए स्क्रीन पर ये जो इमेज है, ये इमेज है एक Conveyor belt का कट सेक्शन व्यू है, है ना, क्रॉस सेक्शन व्यू बोल सकते हैं आप इसको। ये एक Conveyor belt है जिसमें मटेरियल फ्लो हो, कन्वे हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह। तो एक जगह एक पॉइंट का हमने क्रॉस सेक्शन ले लिया है। देखिए यहाँ पर देखिए तीन कैरिंग आइडलर्स हैं जिसके ऊपर Conveyor belt है, Conveyor belt के ऊपर मटेरियल है। तो इसमें आप ध्यान से देखिए ऊपर में ये जो मटेरियल है, मटेरियल अपने हॉरिजॉन्टल सरफेस से जो एंगल बना रहा है, जो डिग्री बना रहा है, जो एंगल बना रहा है, उसे ही Surcharge Angle कहा जा रहा है। क्लियर है? देखिए एक बार मैं फिर से बता रहा हूं आपको, Conveyor belt के ऊपर जो मटेरियल है वो मटेरियल अपने हॉरिजॉन्टल सरफेस से जो एंगल बनाता है उसी एंगल को Surcharge Angle कहा जाता है। Surcharge Angle जितना ज़्यादा होगा मटेरियल उतना ही ज़्यादा Conveyor belt पे जाएगा। तो ये हो गया Surcharge Angle. अब देखिए जान लेते हैं कि ट्रफ एंगल क्या होता है। तो फ्रेंड जैसा कि आप यहाँ पर राइट साइड में देख रहे हैं, Conveyor belt के जो आइडलर्स होते हैं वो एक डिग्री पर इंक्लाइंड होते हैं। जो साइड वाले जो आइडलर्स होते हैं वो एक डिग्री पर इंक्लाइंड होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, Conveyor belt को एक शेप मिलता है जिसकी वजह से वो ज़्यादा मटेरियल को कैरी कर सकता है या फिर मटेरियल जो है वो स्पिलेज नहीं हो, गिरे ना, इसलिए ये ट्रफ एंगल दिया जाता है। ट्रफ एंगल की वैल्यू वेरी करती है 15 डिग्री से लेकर के 45 डिग्री तक, यानी अलग-अलग डिग्री के कैरिंग आइडलर फ्रेम्स जो हैं वो होते हैं और उनका इस्तेमाल किया जाता है अकॉर्डिंग टू एप्लीकेशन। तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी आपकी Surcharge Angle Conveyor belt के और ट्रफ एंगल के बारे में, जिसे Troughing angle भी कहा जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।